Hey everyone, welcome to BIOLOGY at EASE. आज के वीडियो में मैं आप सभी को पढ़ाने वाली हूँ the life cycle of Plasmodium. Plasmodium क्या है? MALARIAL PARASITE है। humans में malaria कॉज करने वाला एजेंट है PLASMODIUM. ये PLASMODIUM ना कोई बैक्टीरिया है, ना वायरस है, ना फंजाई है, ये एक प्रोटोजोन है बच्चों। प्रोटोजोन क्या होता है? किंगडम प्रोटिस्टा, क्लास इलेवेंथ में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में पढ़ा था ना, किंगडम प्रोटिस्टा। किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर एक ग्रुप होता है प्रोटोजोन। इस प्रोटोजोन का एक सब ग्रुप है स्पोरोजोन, जिसका एग्जाम्पल है आपका PLASMODIUM. तो PLASMODIUM MALARIAL PARASITE क्या है? It is a protozoan. Plasmodium की डिफरेंट स्पीशीज होती है, जैसे कि Plasmodium vivax, Plasmodium malariae, Plasmodium falciparum, जो कि humans में डिफरेंट टाइप के malaria कॉज करता है। जो Plasmodium फैल्सीपेरम स्पीशीज होती है बच्चों, ये सबसे ज़्यादा डेंजरस स्पीशीज होती है आपकी PLASMODIUM की, जो मोस्ट सीरियस malaria कॉज करता है humans के अंदर। तो आज हम जानेंगे कि किस तरीके से जो ये PLASMODIUM PARASITE है humans में malaria कॉज करता है। इसकी LIFE CYCLE का हम डिटेल एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे, ठीक है बच्चों। सबसे पहले शुरुआत करते हैं primary host and secondary host से। प्राइमरी होस्ट क्या होता है? वो ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर आपका पैरासाइट सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहा है, उसे हम कहते हैं प्राइमरी होस्ट। जो MALARIAL PARASITE PLASMODIUM होता है, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है एक mosquito के अंदर, Female mosquito के अंदर, जिसका नाम है Female Anopheles mosquito. Secondary host वो ऑर्गेनिज्म होता है जिसके अंदर आपका जो पैरासाइट है वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और थोड़े से ही टाइम के लिए उस ऑर्गेनिज्म के अंदर रहता है, ठीक है। तो हमारा PLASMODIUM जो पैरासाइट है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है Female Anopheles mosquito के अंदर, इसीलिए हम कहते हैं कि PLASMODIUM का प्राइमरी होस्ट है आपका Female Anopheles mosquito and the secondary host where asexual reproduction takes place is the man. अब शुरुआत कैसे होती है, कहानी सुनिए। Female Anopheles mosquito ने मुझे बाइट किया। अब मच्छर बाइट क्यों करता है इंसान को? ताकि वो ब्लड सक कर सके। तो Female Anopheles mosquito ने जैसे ही मुझे बाइट किया मेरे ब्लड को सक करने के लिए, उसका जो सलाइवा था बच्चों मेरी ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर गया, ठीक है। इसके सलाइवा में PLASMODIUM मौजूद था। PLASMODIUM की कौन सी फॉर्म मौजूद थी? स्पोरोजोइट्स फॉर्म मौजूद थी, जो कि अब मेरे ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर चुकी है। ये मेरी ब्लड स्ट्रीम से डायरेक्टली जाती है मेरे लिवर के अंदर, और जो मेरे लिवर में सेल्स होते हैं, लिवर के सेल्स हिपैटोसाइट्स, उनको इन्फेक्ट करने लग जाती है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि PLASMODIUM की कौन सी फॉर्म humans को इन्फेक्ट करती है, स्पोरोजोइट फॉर्म इन्फेक्ट करती है। क्या हुआ? जो mosquito की बाइट से, mosquito के सलाइवा से मेरी बॉडी के अंदर PLASMODIUM की स्पोरोजोइट फॉर्म एंटर कर गई है। ये स्पोरोजोइट फॉर्म जाती है मेरे लिवर में और मेरे लिवर के सेल्स हिपैटोसाइट्स को इन्फेक्ट करने लग जाती है। अब हिपैटोसाइट्स के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, स्पोरोजोइट्स का नंबर इंक्रीज होने लगता है। जैसे ही स्पोरोजोइट्स का नंबर इंक्रीज होने लगा, मेरे लिवर के सेल बर्स्ट हो गए, रप्चर हो गए, अब ये लिवर के सेल से रिलीज होकर मेरे जो स्पोरोजोइट्स थे अब ये न्यू फॉर्म में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिन्हें कहते हैं मेरोजोइट्स। वापस सुनो अभी तक क्या हो रहा है। Female Anopheles mosquito से मेरी बॉडी में स्पोरोजोइट्स एंटर करे, स्पोरोजोइट्स मेरे लिवर सेल्स में गए, एसेक्सुअली मल्टीप्लाई हुए, लिवर सेल्स बर्स्ट हुए, अब रिलीज हुए आपकी दूसरी फॉर्म जिसे कि हम कहते हैं मेरोजोइट्स। मेरोजोइट्स अब जाते हैं मेरे आरबीसीज के अंदर। अब आरबीसीज के अंदर ये जो मेरोजोइट है ये दो तरीके से एक्ट करता है। आरबीसी के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा और मेरोजोइट्स क्या करेगा, अपना नंबर इंक्रीज करने लग जाएगा, ठीक है। जिस तरीके से लिवर सेल्स के अंदर जब नंबर इंक्रीज हो रहा था स्पोरोजोइट्स का, लिवर सेल बर्स्ट हो गए, उसी तरीके से आरबीसी के अंदर जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, आरबीसीज बर्स्ट हो जाएँगे और आरबीसी के बर्स्ट होने की वजह से, रप्चर होने की वजह से हम लोगों में फीवर होना, चिल्स फील करना, बाकी सारे malaria के सिम्टम्स हमारी बॉडी शो करने लग जाती है, ठीक है। दूसरा क्या होता है बच्चों, जैसे कि स्पर्मेटोसाइट्स मेल गैमेटोफाइट्स होते हैं जो कि स्पर्म्स प्रोड्यूस करते हैं, फीमेल गैमेटोसाइट्स oocyte होती हैं जो कि ओवम प्रोड्यूस करती हैं। उसी तरीके से हमारे जो मेरोजोइट्स होते हैं वो आरबीसीज के अंदर सेक्सुअल साइकिल के जरिए male and female gametocyte produce करते हैं, ठीक है जी। अब क्या हुआ, वापस से कोई Female Anopheles mosquito आई और उसने मुझे बाइट किया। जैसे ही Female Anopheles mosquito ने मुझे बाइट किया, मेरे ब्लड को सक किया, मेरे वो blood cells female Anopheles mosquito की बॉडी में चले गए जिन ब्लड सेल्स के पास मेल एंड फीमेल गैमेटोसाइट्स मौजूद थे। अब Female Anopheles mosquito की गट में मेल और फीमेल गैमेट का फर्टिलाइजेशन हुआ, जाइगोट फॉर्म हुआ और वो जाइगोट फर्दर डेवलप होता है इनटू स्पोरोजोइट्स। ये स्पोरोजोइट्स Female mosquito की गट से उसके सलाइवरी ग्लैंड में चले जाते हैं। अब वो सलाइवरी ग्लैंड में मौजूद है, जैसे ही कोई और Female Anopheles mosquito मुझे काटेगी उसके सलाइवरी ग्लैंड से मेरी बॉडी में स्पोरोजोइट्स एंटर कर जाएँगे। तो ये है आपके LIFE CYCLE OF PLASMODIUM। क्या होता है, Female Anopheles mosquito किसी ह्यूमन को बाइट करती है, Female Anopheles mosquito के सलाइवा से स्पोरोजोइट्स बॉडी में एंटर कर जाते हैं। The sporozoites reaches the liver cells, liver cells में स्पोरोजोइट्स का एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, they increase in number which leads to rupture of liver cells. अब ये स्पोरोजोइट्स एंटर करते हैं हमारी आरबीसीज में। आरबीसीज में जो एंटर कर रहे हैं पैरासाइट्स उनको अब हम स्पोरोजोइट्स ना बोल के मेरोजोइट्स बोलते हैं, ठीक है। आरबीसीज के अंदर जैसे ही आपके मेरोजोइट्स आ चुके हैं, ये क्या करेंगे, इनमें से कुछ मेरोजोइट्स एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेंगे और जिसकी वजह से हमारा आरबीसी बर्स्ट हो जाएगा और हमारी बॉडी malaria के सिम्टम्स शो करेगी। या फिर कुछ मेरोजोइट्स क्या करेंगे, male and female gametocytes produce करेंगे। अब जब Female Anopheles mosquito वापस से मेरा ब्लड सक करने आई, उसने क्या किया, ब्लड के साथ साथ मेल और फीमेल गैमेटोसाइट भी इंजेक्ट कर दिया अपनी बॉडी में, ठीक है। अब इस Female Anopheles mosquito की बॉडी के अंदर इसके गट में फर्टिलाइजेशन होगा मेल और फीमेल गैमेट्स का, which will lead to the formation of zygote.
ये जाइगोट स्पोरोजोइट बनाएगा। ये स्पोरोजोइट mosquito की गट से mosquito के सलाइवरी ग्लैंड में जाएंगे। जब वापस से कभी mosquito किसी इंसान को बाइट करेगी, उसके सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा निकलेगा और उस सलाइवा में मौजूद स्पोरोजोइट human की बॉडी में चले जाएंगे, वापस लिवर सेल में जाएंगे, आरबीसीज में जाएंगे, आरबीसी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा या फिर गैमेटोसाइट की प्रोडक्शन होगी, वापस से ये साइकिल रिपीट होती रहेगी। तो this is the life cycle of Plasmodium. कुछ इस तरीके का डायग्राम आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। mosquito ने बाइट किया, स्पोरोजोइट लिवर सेल में गए, लिवर सेल रप्चर हुए, जो मेरोजोइट्स थे वो आरबीसीज में गए, आरबीसी में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ, आरबीसीज बर्स्ट हुए, सेक्सुअल साइकिल के जरिए male and female gametocytes form हुए। मेल और फीमेल गैमेटोसाइट्स आपके वापस से फीमेल mosquito की बॉडी में एंटर कर गए, गैमेट्स का फर्टिलाइजेशन हुआ inside the gut of female Anopheles mosquito. जो फर्टिलाइजेशन के बाद प्रोडक्ट फॉर्म हुआ उसे जाइगोट कहते हैं। जाइगोट फर्दर डेवलप हुआ स्पोरोजोइट्स में, स्पोरोजोइट्स गया आपका सलाइवरी ग्लैंड में, वापस से mosquito ने जिसको बाइट किया स्पोरोजोइट फॉर्म क्या हुआ, human के अंदर एंटर कर गई। This is how malarial parasite Plasmodium infects human being. तो प्राइमरी होस्ट था आपका Female Anopheles mosquito, जहां पे आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, फर्टिलाइजेशन हो रहा है, जाइगोट फॉर्मेशन हो रहा है, और सेकेंडरी होस्ट है आपका मैन, जहां पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से स्पोरोजोइट्स अपना नंबर इंक्रीज किए जा रहा है और थोड़े टाइम के लिए ही आपका जो ये PLASMODIUM है ये मैन की बॉडी में सर्वाइव कर रहा है। तो आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for watching this video, and if you like it make sure hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.